हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में। और आज के इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे बांग्लादेश और वेस्ट इंडीज वुमेंस के बीच में जो T20 world cup में मैच खेला जाएगा दोस्तों उसके बारे में। इस मैच के लिए दोस्तों वीडियो में ग्रैंड लीग की यूनिक टीम क्रिएट करके दूंगा दोस्तों, और आप इस टीम से दोस्तों ग्रैंड लीग जरूर खेलिएगा। साथ में दोस्तों आपको इस वीडियो में भी पता चलेगा बांग्लादेश और वेस्ट इंडीज़ की तरफ से कौन-कौन से बॉलर रहेंगे जो कि दोस्तों अपने चार ओवर कंफर्म बॉलिंग करने वाले हैं। कौन सा बॉलर का ओवर दोस्तों आज के मैच में आपको कट होता हुआ दिखेगा, कौन सा बड़ा प्लेयर है दोस्तों बैटिंग सेक्शन में जो कि आज के मैच में आपको फ्लॉप होता हुआ दिख सकता है। आज के मैच के लिए दोस्तों आपको अपने ग्रैंड लीग टीम से किस प्लेयर को ड्रॉप करके चलना है, कौन से प्लेयर को ट्रम्प कार्ड के रूप में दोस्तों आपके टीम में रखना है, और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ दोस्तों आपको ग्रैंड लीग का कैप्टन और वाइस कैप्टन किस प्लेयर को देना है, क्या आपको बांग्लादेश की तरफ से देना है या वेस्ट इंडीज़ की तरफ से देना है, सब कुछ दोस्तों आपको वीडियो में पता चलने वाला है। जितना भी दोस्तों आपके मन में इस मैच के लिए डाउट्स है, कन्फ्यूजन है, सारा डाउट्स आपका क्लियर हो जाएगा। सिर्फ आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। वीडियो में दोस्तों आपको काफ़ी कुछ देखने, सीखने और समझने को मिलने वाला है। दोस्तों रिसेंट फॉर्म देखिएगा ना, तो बांग्लादेश ने यहाँ पर टोटल पाँच मैच खेले हैं। पाँच में से दोस्तों इन्होंने दो मैच को जीता है और तीन मैच को या दो मैच को हारा है और तीन मैच को इन्होंने जीता है। वहीं पर वेस्ट इंडीज़ का भी देखोगे तो इन्होंने भी पाँच मैच खेले हैं, पाँच में से दो मैच को हारे हैं और तीन मैच को जीते। तो रिसेंट फॉर्म की बात करें तो दोनों टीम का दोस्तों बराबर सेम चल रहा है। ये मैच दोस्तों खेला जाएगा शारजा के ग्राउंड पर, ठीक है, जो कि यहाँ पर दोस्तों बैलेंस पिच आपको देखने को मिल जाएगी इस मैच में। यहाँ पर पेसर्स के लिए मदद है, लेकिन उससे ज़्यादा यहाँ पर दोस्तों मदद स्पिनर्स के लिए है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर फर्स्ट इनिंग में भी स्पिनर चलेंगे और सेकेंड इनिंग में भी दोस्तों स्पिनर्स चलने वाले हैं। यहाँ पर दोस्तों बारिश होने की कोई भी संभावना नहीं है, मौसम खिली रहेगी और गर्मियों का सीजन काफ़ी तगड़ा चल रहा है दुबई में। एवरेज स्कोर 120 रन का है। जो भी टीम बैटिंग करेगी आपको 100 से ऊपर ही रन बनाती हुई दिखेगी। और यहाँ पर लास्ट के पाँच टी ट्वेंटी में बात करें तो टोटल विकेट जो गिरे हैं ना, यहाँ पर अड़सठ विकेट गिरे, जिनमें से पेसर्स ने तेईस, पच्चीस और स्पिनर्स ने तिरालीस विकेट दोस्तों निकाला हुआ है, ठीक है। तो आपको टीम में दोस्तों पेसर्स की जगह पे स्पिनर्स ज़्यादा होने चाहिए। पेसर्स को भी लेके चलो, फास्ट बॉलर को भी लेके चलो, लेकिन ज़्यादातर दोस्तों आप अपनी टीम में स्पिनर्स को जगह दीजिएगा। सीधा चलते दोस्तों विकेट कीपर से, यहीं से दोस्तों हम लोग अपनी टीम क्रिएट करेंगे। उससे पहले आप लोगों से एक छोटी सी विनती है, हमारे चैनल पर अगर आप पहली बार आए हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक करके इस यूट्यूब चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ताकि नेक्स्ट मैच की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। और आपका दोस्तों एक लाइक और एक सब्सक्राइब हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा कीमती रहता है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके आप हमारा हौसला बढ़ा सकते हैं। विकेट कीपर में दोस्तों एन सुल्ताना दिखेंगी और यहाँ से एस कैम्पबली दिखेगी, डी अख्तर दिखेगी, ठीक है। सबसे पहला दोस्तों एन सुल्ताना की बात करते हैं। इसका जो सिलेक्शन है दोस्तों चौरानवे परसेंट सिलेक्शन है और पॉइंट इसने दोस्तों अभी तक इस टूर्नामेंट में सौ पॉइंट्स दिया हुआ है।
देखो दोस्तों बैटिंग ऑर्डर की बात की रहे तो दोस्तों ये चार नंबर पे बैटिंग ऑर्डर है इसका। इन्होंने अभी तक जो रन बनाए दोस्तों पंद्रह, अठारह और अठारह रन इन्होंने इस तरह इनका ये दोस्तों रिसेंट में इन्होंने कुछ मैचेस में स्कोर किया हुआ है एन सुल्ताना ने। प्लेयर बहुत गजब की है दोस्तों, अच्छी प्लेयर है। आप अगर यहाँ से थोड़ा सा भाई सेफ जाते हो ना तो एन सुल्ताना को अपनी टीम में आप लेके जाना। अगर आप रिस्क लेने में पसंद करते हो तो फिर दोस्तों आप यहाँ से एस कैंपेबली को ट्राई कर सकते हो। इनका भी बैटिंग ऑर्डर दोस्तों चार नंबर पे है, ठीक है। रिसेंट फॉर्म की बात करें ना तो इन्होंने अभी इस लगातार जो मैच खेले गए उसमें दो रन, सत्रह रन और नौ रन का स्कोर इन्होंने दोस्तों तीन मैच में किया हुआ है। ये इनका रिसेंट फॉर्म है, ठीक है। तो दोनों में से किसी को भी लेके जा सकते हो। अगर आप सेफ जाते हो तो एन सुल्ताना के साथ साथ में जाओ, और अगर आप रिस्क लेके जाते हो तो एस कैंपेबली के साथ में जाओ मेरे भाई, ठीक है। उसके बाद डी अख्तर है, जो कि दोस्तों इनका सिलेक्शन तकरीबन छः परसेंट सिलेक्शन है और छः पॉइंट ही इन्होंने दिया है दोस्तों, ठीक है। और डी अख्तर दोस्तों देखो इनका जो बैटिंग ऑर्डर है ना काफ़ी ऊपर ही है, ओपनिंग ही करने के लिए आएंगे दोस्तों, ठीक है, एस रानी के साथ में। लेकिन अभी तक इन्होंने दोस्तों इस टूर्नामेंट में कुछ उतना खास परफॉर्मेंस नहीं किया है। रिसेंट फॉर्म छः रन, दस रन और नौ रन का ये इनका स्कोर कार्ड है मेरे भाई, ठीक है। तो यहाँ से आप डी अख्तर को सीधा एलिमिनेट करके चलना अपनी टीम से ड्रॉप करके। एन सुल्ताना एस कैंपेबली में से किसी एक को लेके जा सकते हो दोस्तों। हम यहाँ पर एन सुल्ताना को अपनी टीम में लेके जाने वाले हैं, आप भी रख लेना, आपके लिए दोस्तों काफ़ी अच्छा ऑप्शन रहने वाला है। बैटिंग सेक्शन में दोस्तों बात करें उससे पहला दोस्तों मैं आपको बता दूं, जो इस वीडियो में मैं आपको टीम क्रिएट करके दे रहा हूँ ये मेरी एक टीम है, ठीक है, जो कि फिक्स ग्रैंड लीग वाली टीम है। इसके साथ में दोस्तों आपको तीन ग्रैंड लीग की टीम आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा टॉस होने के बाद, और विनिंग टीम रहेगी। आप लोग अगर टेलीग्राम ज्वाइन करना चाहते हो तो दोस्तों करके रखना, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है Telegram link दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फर्स्ट वहाँ पर आपको मिल जाएगा, ठीक है। फर्स्ट में ही दो लिंक मिल जाएगा ब्लू कलर का, तो आप उस पर क्लिक करके टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना। Final team, final update, pitch report और ट्रम्प कार्ड पर ट्रम्प कार्ड प्लेयर सब कुछ वहीं पर दोस्तों हम लोग बताते हैं मेरे भाई, ठीक है। तो आप लोग ज्वाइन कर लेना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दोस्तों आपको लिंक मिल जाएगा, ठीक है। टेलीग्राम काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। अब यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे एम खातूम का। खेलने वाले दोस्तों इस मैच में आठ परसेंट दोस्तों इनका सिलेक्शन है, ठीक है। एम खातूम का सिलेक्शन देखोगे तो काफ़ी यहाँ पर दोस्तों बहुत ही कम है और इन्होंने सत्रह पॉइंट ही दोस्तों इन्होंने अभी तक दिया हुआ है, ठीक है। अगर दोस्तों खेलेंगे तो फिर आप अपने टीम में ट्राई कर सकते हो, टॉप ऑर्डर की बैट्समैन है, और नहीं खेलेंगे तो दोस्तों कोई बात ही नहीं है इनके बारे में, ठीक है। अब यहाँ से दोस्तों एस टेलर की बात करेंगे, तिरासी परसेंट जनता अपने टीम में लेके जा रही है और इकहत्तर पॉइंट इन्होंने अभी तक इस टूर्नामेंट में दिया हुआ है एस टेलर ने। ओपनिंग करने के लिए आएंगी हैली मैथ्यूज के दोस्तों साथ में, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों बात करेंगे कि भाई ये किस तरह से बैटिंग कर रही हैं। पिछले मैच में दोस्तों इन्होंने चार रन का स्कोर किया, उससे पहले वाले में चौवालीस रन, ठीक है। उससे पहले वाले में छः रन बना के जीरो विकेट। फिलहाल बॉलिंग तो अभी बहुत कम चांस है कि बॉलिंग करें तो, लेकिन अगर यहाँ पर वेस्ट इंडीज़ की टीम सेकेंड इनिंग में बैटिंग करती है तो आप दोनों ओपनर के साथ में जाना, हेली मैथ्यूज के साथ में भी चले जाना और एस टेलर के साथ में भी चले जाना। लेकिन अगर बैटिंग फर्स्ट कर रही है वेस्ट इंडीज़ की टीम तो दोनों में से किसी एक ओपनर को ड्रॉप करके चलना और वो हेली मैथ्यूज की जगह पे आप यहाँ पर दोस्तों एस टेलर को ड्रॉप करके चलना, जो कि दोस्तों काफ़ी अच्छी ऑप्शन हो जाएगी। अगर आप हेली मैथ्यूज को ड्रॉप करोगे तो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर दोस्तों रिस्क हो जाएगा, क्योंकि वो आपको बॉलिंग भी करके चार ओवर देने वाली है मेरे भाई, ठीक है। और S Taylor as a batsman खेल रही तो आप इसको ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो मेरे भाई। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर है सी नेशन, चार परसेंट दोस्तों सिलेक्शन और चार पॉइंट ही इन्होंने दिया है, ठीक है। बैटिंग ऑर्डर दोस्तों आठ नंबर पे सीधा टीम से ड्रॉप करके चल सकते हो मेरे भाई। रिसेंट फॉर्म चार रन, छः रन, नौ रन का इन्होंने स्कोर किया है, तो आप इनको अपने टीम से ड्रॉप करके चल सकते हो। क्यू जोसेफ एक अच्छी पिक है, वन डाउन बैटिंग करने के लिए आएगी। अगर आपने हेली मैथ्यूज और एस टेलर में से किसी एक प्लेयर को रखा है तो फिर क्यू जोसेफ के साथ में आप जा सकते हो फर्स्ट इनिंग में और सेकेंड इनिंग में भी भाई। तीन नंबर की बैट्समैन है दोस्तों और क्यू जोसेफ काफ़ी अच्छे रिसेंट फॉर्म में दिख रही है, इकतीस रन जीरो विकेट, उसके बाद चार रन जीरो विकेट, उसके बाद छत्तीस रन जीरो विकेट। ये दोस्तों इनके कुछ मैचेस के इनके रिकॉर्ड है दोस्तों, ठीक है। ठीक अच्छी पिक है, आराम से अपने टीम में आप लेके जरूर जाइएगा। एक डिफरेंशियल पिक और ट्रंप कार्ड पिक निकलने वाली है दोस्तों इस मैच के लिए। उसके बाद दोस्तों एस रानी है, जो कि आपको दिखेंगी यहाँ पर पंद्रह परसेंट में आपको ये प्लेयर दिखेगी दोस्तों। और एस रानी का सिलेक्शन भी काफ़ी कम है और इन्होंने दोस्तों अड़तालीस पॉइंट दिया हुआ है, ठीक है। अब अगर आप चाहो तो दोस्तों यहाँ से इसको ट्रंप कार्ड के रूप में अपने टीम में रख सकते हो, थोड़ा सा अगर आप रिस्क लेते हो तो। देखो रिस्क लोगे तो थोड़ा सा भाई रिस्क सोच समझ के लेना, क्योंकि सामने जो टीम है ना वेस्ट इंडीज़ की टीम है, उनकी जो बॉलिंग है ना वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर दोस्तों तगड़ी है, ठीक है। तो ऐसी नहीं है कि भाई स्कॉटलैंड जैसी टीम है कि उनको ये खेल जाएंगी भाई, वेस्ट इंडीज़ जैसी टीम है जो कि बॉलिंग उनकी काफ़ी स्ट्रांग है, तो आप सोच समझ के रखना अपनी टीम में। फिलहाल हम लोग दोस्तों इनको अपने टीम से ड्रॉप करके चलेंगे। अब एस मोस्ट्री की बात करें तो दोस्तों चौहत्तर परसेंट सिलेक्शन है, एक सौ एक पॉइंट इस टूर्नामेंट में दे चुकी है। तीन नंबर पे दोस्तों इनका बैटिंग ऑर्डर है। रिसेंट फॉर्म बहुत ही अच्छा चल रहा है, चौवालीस का है, फिर छत्तीस का है, फिर पंद्रह रन का है। तो रिसेंट में इन्होंने काफ़ी अच्छे परफॉर्मेंस दी है, तो यहाँ से आप आग बंद करके एस मोस्ट्री को आप अपनी टीम में रख के चलिएगा। उसके बाद टी निहार है, ठीक है, दो परसेंट दोस्तों सिलेक्शन और नौ पॉइंट दिया हुआ है। पाँच नंबर की बैटिंग ऑर्डर है इसका। अगर बांग्लादेश फर्स्ट इनिंग में बैटिंग करती तो आप एक टीम में गलती से इसको ट्राई करना चाहो तो कर लेना, अदरवाइज ड्रॉप करके चलना। रिसेंट फॉर्म कुछ उतना खास नहीं है, देखोगे तो सात रन, फिर जीरो रन, फिर सत्रह रन का इन्होंने स्कोर किया हुआ है, ठीक है। तो बैट फर्स्ट करते हो तो आप ट्राई कर सकते हो।
ऑलराउंडर में हेली मैथ्यू जो दोस्तों की बिना सोचे समझे आप इनको रख लेना, चौरानवे परसेंट सिलेक्शन है और पचपन पॉइंट दिया। नाम बड़े दर्शन छोटे, जितना बड़ा इनका नाम है उतना छोटा इनका इस मैच में परफॉर्म चल रहा है इस सीरीज में, ठीक है। तो इनसे आप कम बैक की उम्मीद कर सकते हो दोस्तों। ओपनिंग करने के लिए आएंगे, पूरे चार बार बॉलिंग करके देंगी, प्लस आपको दोस्तों यहाँ पर पावर प्ले और डेथ में भी बॉलिंग करके देने वाली है हेली मैथ्यूज, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट पिक है, चार ओवर भी डालेगी। रिसेंट फॉर्म की बात करें तो पिछले मैच में दोस्तों इन्होंने आठ रन बना के एक विकेट निकाला, उससे पहला दस रन बना के जीरो विकेट निकाला, उससे पहला बयालीस रन बना के एक विकेट निकाला। तो ये इनका दोस्तों रिसेंट फॉर्म है, अच्छी पिक है, अपने टीम में आप लेके जरूर जाइएगा। डी रोटेशन की बात करें तो दोस्तों अस्सी परसेंट तकरीबन सिलेक्शन है और अभी तक इस टूर्नामेंट में बहत्तर पॉइंट ये दे चुकी हैं। बैटिंग ऑर्डर दोस्तों इनका पाँच नंबर पे, ठीक है। और यहाँ पर रिसेंट फॉर्म देखोगे तो अट्ठाईस, तेरह और यहाँ पर दोस्तों जीरो। तो डी रोटेशन को दोस्तों आप अपनी टीम में बैटिंग फर्स्ट में ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। पाँच नंबर की प्लेयर है, बैटिंग आ गई तो ताबड़तोड़ बैटिंग करके आपको दे सकती है दोस्तों, और सामने वाले टीम के बॉलर की धज्जियाँ बिगाड़ सकती है, इतनी खतरनाक प्लेयर है, ठीक है। फिलहाल के लिए छोड़ के चलेंगे। अब आर मुनि दिखेंगे यहाँ पर दोस्तों, जो कि इनका सिलेक्शन पंचानवे परसेंट है और एक सौ बत्तीस पॉइंट अभी तक इस टूर्नामेंट में दे चुकी हैं। सात नंबर पे दोस्तों इनका बैटिंग ऑर्डर आर मुनि का। रिसेंट में इनकी बात करें कुछ मैचेस की स्कोर कार्ड की तो दो रन प्लस दो विकेट और उसके बाद पाँच रन प्लस दो विकेट, फिर चौदह रन का स्कोर इन्होंने किया। मतलब दो मैच में दोस्तों इन्होंने दो दो विकेट निकाल के आ रही है। तो आर मुनि बहुत लोग इसको कैप्टन वाइस कैप्टन बनाएंगे, आप सिर्फ अपने टीम में एज अ प्लेयर लेके जाइएगा दोस्तों। सी हेनरी की बात करें तो दोस्तों पचासी परसेंट सिलेक्शन है और पंचानवे पॉइंट अभी तक इस टूर्नामेंट में ये दे चुकी है मेरे भाई, ठीक है। बैटिंग ऑर्डर दोस्तों देखो छः नंबर पे है और पिछले मैच में दोस्तों इन्होंने अठारह रन बना के एक विकेट भी निकाला था, तो बॉलिंग भी करने का फुल चांस है और दो से तीन ओवर आपको ये बॉलिंग भी करके दे सकती है। तो दोस्तों इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकती है, तो आप अपने टीम में लेके जाइएगा, अच्छे फॉर्म में भी ये चल रही है। एस अख्तर ग्यारह परसेंट जनता अपने टीम में लेके जा रही है दोस्तों, ठीक है। एस अख्तर छः नंबर की दोस्तों बैट्समैन है और रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं चल रहा है दोस्तों। तीन मैच में से सिर्फ एक मैच में विकेट निकाले, दो मैच में दोस्तों विकेटलेस गई है, ठीक है। तो उतना कुछ अच्छा और नहीं रहेगा। जैसे कि पिछले मैच में इन्होंने दो रन बना के जीरो विकेट निकाला, उससे पहले वाले मैच में पाँच रन बना के जीरो विकेट निकाला, फिर अट्ठाईस रन बना के दो विकेट निकाला, ठीक है। तो उतनी अच्छे ऑप्शन नहीं रहेंगी। एस अख्तर आप अपना टीम में अगर बैट्समैन के रूप में ट्राई करना चाहते हो तो यहाँ पर आप रख सकते हो, जब बांग्लादेश की टीम बैटिंग फर्स्ट करेगी तब, ठीक है। छः नंबर पे दोस्तों इनका बैटिंग ऑर्डर है। अब ए एलियन की बात कर ले तो दोस्तों सात परसेंट सिलेक्शन है, तेईस पॉइंट अभी तक इस टूर्नामेंट में दी हुई है। बैटिंग ऑर्डर दोस्तों इनका सात नंबर पे उतना इंपॉर्टेंट पिक नहीं है, आराम से दोस्तों आप इनको छोड़ के चल सकते हो। पिछले मैच में भी जीरो विकेट, उससे पहले वाले मैच में भी सात रन बना के जीरो विकेट।
उससे पहले वाले मैच में दोस्तों एक रन बना के दो विकेट, ठीक है। तो इन्होंने तीन मैच खेला और दो विकेट निकाला हुआ है। तो एलियनी के ऊपर आप भरोसा तब जताना जब दोस्तों वेस्ट इंडीज़ की टीम बॉल फर्स्ट करेगी तब, ठीक है। अब एफ खातून की बात करें तो दोस्तों तिरासी परसेंट जनता अपनी टीम में लेके जा रही है, एक सौ छब्बीस पॉइंट अभी तक इस टूर्नामेंट में ये दे चुकी है दोस्तों एफ खातून, ठीक है। अब इनका जो बैटिंग ऑर्डर है दोस्तों आठ नंबर का बैटिंग ऑर्डर है। पिछले मैच में दोस्तों इन्होंने पाँच रन बना के दो विकेट निकाला, उससे वाले पहले मैच में दस रन बना के एक विकेट निकाला, उससे पहले वाले में दोस्तों दो रन बना के दो विकेट निकाला हुआ है। तो रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छी चल रही है दोस्तों इनको, तो आप अपनी टीम में यहाँ से एफ खातून को अपनी टीम में एज अ प्लेयर दोस्तों रख के चलिएगा। अब बॉलिंग में दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे एन अख्तर का। अब बानवे परसेंट सिलेक्शन दोस्तों एक सौ ग्यारह पॉइंट अभी तक इस टूर्नामेंट में दे चुकी है एन अख्तर, और जितने भी मैचेस खेले सारे मैचेस में विकेट निकाली, विकेटलेस गई नहीं, दो विकेट पिछले मैच में, फिर एक विकेट, फिर एक विकेट, तो हर मैच में दोस्तों आपको विकेट निकाल के दे रही थी। इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली है, आराम से दोस्तों आप इनको भी अपने टीम में लेके जाइएगा, ठीक है। यहाँ से इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाली है एन अख्तर। उसके बाद एंड्री फ्लेचर है दोस्तों, इक्यानवे परसेंट तकरीबन सिलेक्शन है, निन्यानवे पॉइंट दोस्तों अभी तक इस टूर्नामेंट में ये दे चुकी है मेरे भाई, ठीक है। एंड्री फ्लेचर का बैटिंग ऑर्डर दोस्तों देखो नौ नंबर पे प्योर बॉलर है। पिछले मैच में दोस्तों इन्होंने तीन विकेट निकाला, उससे पहला जीरो विकेट, उससे पहला दो विकेट, तो इंपॉर्टेंट पिक है। पिछले मैच में अच्छा तगड़ा फॉर्म करके आ रही तो भाई इस मैच में भी परफॉर्म कर सकती है, तो अपने टीम में आप रख के चलिएगा। उसके बाद दोस्तों आर खान है। अब आर खान दोस्तों तीन मैच खेला और तीनों मैच में एक विकेट, एक विकेट, दो विकेट, ठीक है। बहत्तर परसेंट सिलेक्शन है और एटी सेवन पॉइंट दे चुका, एक विकेट, फिर एक विकेट, फिर यहाँ पर दोस्तों दो विकेट। ये कुछ इनके रिसेंट में लगातार मैचेस के रिसेंट फॉर्म है, तो आप अपनी टीम में आर खान को भी लेके चलिएगा। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों के आर के राम फ्रैग बात करें तो बयालीस तिरालीस परसेंट इनका सिलेक्शन है, उनहत्तर पॉइंट अभी तक इस टूर्नामेंट में ये दी हुई है, ठीक है। अब इनका जो बैटिंग ऑर्डर है तो ये तो भाई बैटिंग क्या है इनकी, तो बॉलिंग की बात करें तो दोस्तों नीचे बॉलिंग करने के लिए आती है और इन्होंने पिछले मैच में दोस्तों एक विकेट निकाला, उससे पहला जीरो विकेट, उससे पहला एक विकेट दोस्तों इन्होंने निकाला हुआ है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों बात करेंगे हम लोग एम अख्तर का, जो कि दस परसेंट दोस्तों सिलेक्शन है, तिरपन पॉइंट अभी तक इस टूर्नामेंट में दे चुकी है। तीन मैच में से दोस्तों दो मैच में इन्होंने विकेट निकालने में कामयाबी हासिल की, पिछले मैच में इनको विकेट नहीं मिला दोस्तों, ठीक है। हालांकि बॉलिंग करा है दोस्तों इन्होंने, जीरो विकेट लेके गई और उससे पहले वाले में एक विकेट, फिर यहाँ पर दोस्तों दो विकेट का इन्होंने अपना खाता खोला था मेरे भाई बॉलिंग का, ठीक है। तो डी एम अख्तर के ऊपर आप नज़र रखिएगा मेरे भाई, आपको पावर प्ले प्लस आपको डेथ में बॉलिंग करके देने वाली है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर ए मुनासिर है, जो कि तीन परसेंट सिलेक्शन है दोस्तों, उतना कुछ खास नहीं है। अपने टीम से आप इनको एलिमिनेट करके चलोगे तो मेरे भाई आपकी टीम काफ़ी अच्छी परफॉर्म करने वाली थी। यहाँ से दोस्तों हम लोग सिर्फ और सिर्फ रखेंगे यहाँ पर, यहाँ पर दोस्तों हम लोग रखने वाले हैं एम अख्तर को, ठीक है। एम अख्तर एक अच्छी पिक है दोस्तों, जो कि दस परसेंट में आपको प्लेयर मिल रही है और काफ़ी गजब की परफॉर्म भी करके जा सकती है, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों हमारी टीम क्रिएट हो चुकी है। अब सीवीसी की बात कर लेते हैं दोस्तों कि सीवीसी आपको किसको बनाना है मेरे भाई, ठीक है। तो सीवीसी देखोगे तो सबसे बेस्ट दोस्तों वही है कि आप हारमोनी को कैप्टन बना दो और यहाँ से दोस्तों आप हेली मैथ्यूज को वाइस कैप्टन बना दो। तो दोस्तों ये है टीम। अब इसके साथ में दोस्तों आपको हमारे टेलीग्राम पर तीन ग्रैंड लीग की टीम और मिलेगी, आप लोग ज्वाइन करके रखना। लिंक आपको दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। लगातार नौ नौ दस दस प्लेयर ड्रीम टीम में आ रहे हो भी कैप्टन और वाइस कैप्टन के साथ में। बाकी दोस्तों अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो दोस्तों वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को आप लोग सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, साथ में बेल आइकन की घंटी को ऑन कर दीजिएगा ताकि नेक्स्ट मैच की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए।